हेलो अब्रीवन वेल्कम तो थ्राइब इस लिए बोल रहा हूं मैं क्योंकि यह चैप्टर कई बार कंफ्यूज करता है और बहुत तरी कीशे बोला जाता है लेकिन बच्चे इसको कॉशिच में हमेशा यह करता हूं कि जितने एजी और चोटे चैप्टर कर आउं जो आपके इंगलिस जल्दी एल्दी इंप्रूब करें वैं वैंसे चैप्टर लाता हूं लेकिन कुछ इसमें कॉंसेप्ट बहुत सारे अगर मैं आपको एक कॉंसेप्ट समझाँगा दूसरा नहीं समझाँगा तो बाद बेर दिक्कत आ सकती है तो जरूरी है कि आप सारे-सारे सारे समझें तो आज की वीडियो थोड़ी बढ़ी होने वाली है लेकिन अगर आप इसको ध्यां स चलिए इसके स्वानों या मानों की या फिर जैसे Himself मानों या मानों की जैसे या फिर जैसे इसका इस्माली के लिए होता है जो की रेल ना हो यानिकी unreal हो, एक परकार की imagination हो, जादा कर इसका प्रियोग present और future में होता है, पर इसका जो past भी एक परकार से past भी बनाया जा सकता है, आपको एक rule के मादम से मैं हो समझाऊंगा लेकिन आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि unreal condition जो भी होगी as if या as do के बाद वाले वाक्यों में हमेशा past tense में होगी कुछ जगाओं को छोड़ कर जो जगा छोड़ कर है, मैं वो भी आपको अगे बताऊंगा इसके अंदर कई तरह के rule काम करते हैं, लेकिन इसमें दो परमुक rule होते हैं, जो मैं आपको भी कराऊंगा, तो चलिए rule के मादम से समझते हैं, sentence कहाँ चलता है पहले हैं बात करते हैं, एक first rule की जिसके अंदर जो rule होता है, वो हमारा होता है subject plus में verb की first form plus s या es देखिए, s या es का use जो होता है वो हमेशा present definite he sheet के अंदर इस्तमाल कर आता है यानि को third word singular हो, या फिर he sheet आये, तब s का अस्तमाल करते है तो अगर यहाँ पे subject हमारा he sheet होगा, तो verb की ये साथ s या es लगाना है, आपको first form की, यानि कि हम कह सकते हैं कि fifth form लगानी है otherwise यहाँ पे first form लगानी है ठीक है, तो यह rule होगा subject plus में verb की first form plus s या es अगर he sheet हो, तो otherwise नहीं otherwise first form में लगानी है, ध्यान रखना है plus as if या as though, इन में से कुछ एक, plus में subject plus में verb plus में noun या फिर adjective हाँ जी, यहाँ पे लेगा मैंने का verb plus में noun or adjective, यह main है अपको ध्यान समझना है, क्योंकिको मैं अपको noun और adjective वाला format समझाने बाला हूँ तो subject plus में verb की first form as is, अगर he sheet हो तो plus में as if plus as, sorry, as if या as though में से एक, plus में subject, plus में verb, plus में noun या adjective लगाना है आपको यह बात ध्यान रखनी है if के साथ, या फिर unreal condition के साथ हमेशा वर का प्रियोग किया जाता है या वर का प्योग के लोग as if ना use करके as though लगाते हैं, use करते हैं और वाज का प्रियोग करते हैं तो मैं यह कहना चाहूँगा आप यहां वर की लगाएं क्यूंकि यह एक unreal condition है यदि यह real condition होती तो यहां वाज का प्रियोग भी किया जा सकता था, ठीक है, इसी वेज़े से मैं रूल में safe for see, वर लिखवाया है चलिए अब इसका दूसरा रूल देखते हैं या चलिए पहले मैं कुछ example ले लेता हूँ ताकि ज़्यादा better करें फिर दूसरा रूल के बारे में बात करेंगे तो यह रूल आपने देखी लिया है तो उसका example लेते हैं मालीजी मैं आपसे कहता हूँ वह मुझे ऐसे आदेश देता है जैसे मैं उसका no-kar हूँ वह मुझे ऐसे आदेश देता है जैसे मैं उसका no-kar हूँ तो he orders me, he shit आएगा तो लगेगा मैंने बताया था तो he orders me as if या as 2 में से एक लगाना है तो मैं यहाँ पर as if लगाता हूँ फिलाल तो he orders me as if I were his servant यहाँ पर दिखें मैं नाउन उसका रहा है है ना तो चलिए आगे बढ़के हैं अब जैसे यहाँ लिखा है मुझे ऐसा है डाटता है मानो मैं उसका छोटा भाई हूँ अब मानो मैं छोटा मतल मैं उसको छोटा भाई नहीं हूँ इस condition में वो unreal condition बन जाती है तो अगर इसको बनाना हो तो कैसे बनाएंगे he scolds me as if I were his younger brother हाँ ना कितना आसान है तो मैं यहाँ बर लगा है कि वो unreal condition को define कर रहे है चलिए आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं तुम ऐसे बाते करते हो मानो तुम एक नेता हो तो यहाँ पर क्या करेंगे you speak as if you were a leader आगे बाते हैं तो यहाँ पर मैंने क्या करा noun और adjective का इसमाल करा है जो simple सा format में काम कर रहा है एक present rule लगाना है आपको as if लगाना है और उसके बाद फर लगा के अगला sentence बनाना है बहुत simple सा noun लगा के sentence बनाना है बहुत simple सा format है चलिए आगे बात करते हैं अब बात करते हैं second rule के बारे में second rule के बारे में बात करें तो बहुत simple सा rule है यह कैसे चलता है इससे हम बागी के sentence बना पाएंगे काफी मदद मिलेगी हमार को यह बनता है हमारा subject plus में work की first form या fifth form में यहाँ पर fifth form बोल देता हूँ प्लस में subject प्लस में would प्लस में work की first form और प्लस में remaining sentence आई बात समझे मैं आपको ठीक है लेकिन अब देखिए इस दो rule जो भी मैं आपको कराएं executive वाला और यह दो rule जो हैं यह दोनों ही rule इसके main part माने जाते हैं कह सकते हैं कि main sentences इन ही से बनाया जाते हैं इन दो rule हो से rule से sentence बन जाते हैं लेकिन अगर हम बाकिए की sentence बनाना चाहें तो बाकिए को बनाने के अलग-अलग format है यानि कि अगर हम बात करें इन दो rule हो की जो मैंने भी बताया एक आपको बताया no action I mean sorry हमारा noun वाला, adjective वाला और एक इन वूड वाला जो बताया भी आपको यह दोनों ही main rule हमारे होते हैं यानि इन दोनों को ही चलन इस chapter में है लेकिन अगर और भी बनाना चाहें तो उसके और भी तरीके हैं मैं आपको वो भी लिखवा देता हूँ साथ के साथ जैसे कि अगर मैं इसके तीसर रूल के बारे बात करूँ तो तीसर रूल इसका इस तरह चलता है, subject प्लस में वर्फ की first form या fifth form प्लस में as if या as though प्लस subject प्लस में वर्फ की second form प्लस में remaining object, it means वहाँ पे मैंने would प्लस में first form या उपर वाले रूल में और यहाँ पे मैंने subject प्लस में second form यूज करी है, तो यह दोनों रूल भी संडेश को बनाने में काफी मदद करते हैं ठीक है आपको बात समय देरी होगी, यह हो गया तीसर रूल, एक चोथा रूल भी इसका देखे लेते हैं, वो चोथा रूल कैसे काप करता है वो देखिए, subject प्लस में work if first या fifth form, प्लस में as या if, या फिर as though प्लस में subject प्लस में has या have या फिर had प्लस में third form, प्लस में object यहाँ पे has या have या had जो भी आप लगाएंगे यह tense के आधार पे लगाना है आपको present है तो as have लगाना है और past है तो आपको hat लगाना है यह total अभी मैंने आपको चार रूल बताएं और यह चारों के चारों रूल बहुत ही जादा प्रमुक चैप्टर या प्रमुक रूल माने जाते हैं में की दो मैंने पहले बताएं वो main माने जाते हैं इसके अलावा इन दोनों रूलों के आधार पे भी इन chapters को बनाया जा सकता है चलिए तो जो adjective और noun वाला है वो तो बिल्कुल अलग है उसका जो first rule है उसको तो आपको छेड़ना ही नहीं है वो तो उसी आपको notion नहीं हमारे noun वाले और adjective वाले sentence में ही काम आएगा उसका वो use कहीं पर भी नहीं है लेकिन जहाँ पर दो वाक्य हैं दो वर्व वाले format आ रहे हैं उस जगह पर हमारे इस दूसरे नंबर का तीसरे नंबर का और चुत्य नंबर का रूल काम कर सकता है बात समझें जिसके अंदर वुड़ वाला चैप्टर ज्यादा पॉप्लर है ठीक है चलिए आई होप आपको समझा रहा होगा चलिए अब example लेके बात करते हैं अब देखिए मान लीजिए मैं अपसे कहता हूँ राकेस ऐसे बाते करता है जैसे वह सब जानता है अब मैं देखा राकेस ऐसे बाते करता है जैसे जैसे आ गया मानू के सब फॉर्मेट वह से तो चाहिए इसको मैं मानू बोलू राकेस ऐसे बाते करता है मानो वह सब जानता है या फिर राकेश ऐसे बाते करता है जैसे वह सब जानता है जैसे भी बोल सकते हैं जैसे की भी बोल सकते हैं सारे सारे संटेश इसी संटेश फॉर्मेट बनाते हैं तो अब यह कैसे बनेगा फिराल तो मैं आपको इसको बनाता हूँ हमारे second number वाले rule से तो देखी कैसे बनेगा राकेश talks as if he would know everything राकेश talks as if he would know everything हाई ना बात समझ में अब इसी वाक्या को माल लीजिए मुझे तीसे तरीके से बनाना हो तीसे वाले rule से बनाना हो तो तो वो कैसे बनेगा rule आपके सामने है तो राकेश talks as if he knew everything आईने बात समझ में मेरी तो जो मैंने second rule लगाया है उसमें मैंने would का समाल करा है as if के बाद वाले बाक्ये में और जो मैंने ये third वाला sentence बनाया है I mean जो राकेश सेंटेश को बनाया है third वाले format में उसमें मैंने second form का समाल करा है as if के बाद ठीक है तो अब माल लीजिए मैं आप कहता हूँ ऐसा लगता है मानो वह नया mobile खरीदेगा ऐसा लगता है मानो वह नया mobile खरीदेगा तो it seems as if he would purchase new mobile तो जो future का sentence होगा या फिर present का sentence होगा वो हमेशा हमारा वोड में या फिर इस past के new formator बन जाएगा ठीक है तो it seems as if he would purchase new mobile ऐसा लगता है जैसे वर्षा होगी it seems as if it would rain आई बास समझ में चलिए अब मुझे उमीद तो है कि आपको समझा रहा है आगे बढ़ते हैं अब बात करते हैं rule number 4 के आपको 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 आपक look as if you haven't had a bath for a year, दोबारे बोदता हूँ, you look as if you haven't had a bath for a year, आपको यहाँ पर head की जगह पर taken भी यूज कर सकते हैं, क्योंको मैंने take यहाँ पर लगा, take को हम hazard में भी define कर सकते हैं, ठेक है, चलिए आगे बलते हैं, यह बात के लिए होगी आपको, कही लोग इसमें head का सूचना जरूर जरूर देना चाहूँगा, कि केई लोग इसमें head का प्रियोग भी करते हैं, पर जानने वाली बात यह है कि, यह tense पर depend करता है, कि present perfect है, या फिर past perfect है, अगर present perfect है, तो hazard third form के साथ आएगा, और अगर past perfect है, तो head third form के साथ आएगा, इसमें मैंने बहुत लोग को को देखा है कि head का इसमाल करते हैं, नहीं जानता क्यों करते हैं, हो सकता है, चलन ज्यादा एक flow में भूलते हैं, वो चलन है, बन गया है, लेकिन इसमें tense को ध्यान रखना जरूरी होता है, लेकिन some similar sentence लगते हैं, present perfect, past perfect, past indefinite, इसलिए कई बाद लोग ऐसी गलते हैं, चल तो यह मैंने परजे ने बनाया था, तुम ऐसे दिख रहे हो, मानो एक सासे ना नहाए हो, तो यह बन जाएगा, तुम ऐसे दिखे, मानो, तुम एक सासे नहीं नहाए हो, या नहाए थे, नहाए थे बोलना पड़ेगा, थे past आगे न, तुम थे, तो you looked as, you looked as, though you hadn't had bath for a year, अब यहाँ पर taken भी चाहिता हो, you hadn't taken bath for a year, ऐसे भी बोल सकते हैं, अब शायद आपने note करा है की नहीं करा है, मैंने मांगता हूं कि सायद आपने ध्यान नहीं दिया है, कि मैंने यहाँ पर second form क्यों लगा, जब रूल फोर्थ था, तो उसके अंदर वर्की first form और SES का अब मैंने आपको यह पहली बताया था, आपको साथ याद होगा, जब मैंने यह चैप्टर प्रजेंट में इसका चलन जादा होता है, इसको जादा यूज कर जाता है, पर इसको पास्ट में भी यूज किया जा सकता है, अब यह छोटा example था, लेकिन यह पास्ट में कैसे ब बनता है, अब आस समझाए आपको, तो यह जो मैंने आपको रूल पता है, यह दोनों टोटल चारो के चारो रूल ऐसे हैं, जो जनरली बहुत ज़्यादा इसमाल होते हैं, बहुत ज़्यादा बोले जाते हैं, गोमली दो साउंड, एक हमारा नाउन वाला सबसे में हैं, और यह पाँचवा, मैंने आपको टोटल चार बता हैं, चार बैसे भी पाँचवे नमबर पर बता रहा हूँ, इसमे एक चोटा सा पॉइंट है सीखने का जो आपके बहुत काम आ सकता है, और इतना जनरल और कोमन तो नहीं है, पर जब इतना बड़ा चैप्टर कराया है, तो इस में as या if, या फिर as though, प्लस, subject, प्लस में second form, प्लस में object, या नि पहले प्लस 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 में second form, प्लस में object, अब इसमें note क्या करना है, इस rule में जानने वाला main point यह है कि, as if से पहले, वाक्य में, past indefinite है, वाक्य में अगर हम देखें, तो past indefinite है, और as if के बाद वाले वाक्य में present या future है, तो as if के बाद वाले वाक्य present हो या future हो, यहाँ पर यह रूल दो लिखा है, वो रूल को समझानी कोशिक कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पर देखना, पहले sentence, पहले वाले, as if से पहले past indefinite second form लगाई है, और as if के बाद वाले past indefinite और second form वाला rule लगाई है, तो दोनों ही past है, तो मैं आपको यहाँ पर यह समझानी कोशिक कर रहा हूँ, कि अगर present, अगर as if से पहले past indefinite है, और as if के बाद वाले वाक्य में present या future है, तो अगर as if के बाद वाले वाक्य में present या तो past indefinite है ही लेकिन जो अगला वाला जो as if के बाद जो वाला वाक्या आने वाला हिंदी के इसाफ से बेसेक उसमें present का format हो या फिर future का format हो दोनों के दोनों हमेशा past में ही बनते हैं जादा better होगा मैं example के लिए कर समझा देता हूं जैसे कि मैंने कहा अगला वाला भी past indefinite में ही बनेगा जो past concept में ही बनेगा क्योंकि वो past में ही माना जाता है तो यह कैसे बनेगा It seemed as if I knew you रूल पर ध्यान दे It seemed as if I knew you चलिए example रोल लेते हैं ऐसा लगा वह कुछ पूछेगा अब दोखो ऐसा लगा यह तो past ही है वह कुछ पूछेगा यह future है न लेकिन जैसे मैं नेका अगर पहला past indefinite में है past में है तो अगला वाला भी past में ही बनेगा as if के बाद वाला वाक के तो क्या होगा It seemed as if he asked something समझे मेरी बहाँ तो यहाँ पर मैंने विलिया शलिया गुड़का उजित्माल नहीं करा सिधा मैंने past indefinite second form पर format उसकर रहा है उपर हना easy तो इस तरह से अब देखिए बहुत बड़ा chapter है rule बहुत सारे है total देखा है तो total मैंने इसके अंदर आपको पांच रूग रहा है जिसमें कि मैंने का हमारा noun और adjective वाला तो अलग ही है वो तो first rule बिदम अलग ही है लेकिन जो बाकी के जो मैंने दूसरे तीस से बनाए है और चोत्य बनाई है सारे similar sentences को बनाने में मदद करते है और जो पांच वा मैंने आपको बताया है इसका simple सा logic है कि अगर पहले past indefinite का sentence बन रहा है आपको यह ध्यान रखना है प्रैक्टिस जरूर करनी है बिना प्रैक्टिस से clear नहीं होगा यह बात क्लिए रहे है आई हूप आपको समझा रहा है चलिए आगे बढ़ते है तो कैसा रहा chapter आपका आसान था ना बहुत मुश्किल chapter नहीं था हाँ, कुछ points जरूर थे जो आपको समझने पड़ेंगे अलग-अलग rule के मैंने समझाया है rule 1, rule 2, rule 3 इस तरह गेर करें मैंने chapter समझाया आपको अगर आप rule को देखते जाएंगे तो आपको इश्वास करें chapter अच्छे से clear हो जाएगा और आपको सिरी ध्यान रखना है हमको rule, इस फॉर्लमेंट पे कौन सा rule लगाना है अगर आपको rule रहा दे तो कुछ भी दिक्कत आपको नहीं आएगी तो जैसे कि मैंने कहीं chapter बहुत easily आपको clear हो जागया, हो भी गया होगा अगर आपको chapter अच्छा सा लगा हो, समझा आया हो तो हमारे चैनल को subscribe करें, वीडियो को like करें और हमारे वीडियो को share भी कर दिया करें ताकि दूसरी लोगों कभी भला हो सके अगर आपको अच्छा लग रही है तो प्लस में इस bell icon को दबाना ना भूले ताकि आपको मिलते रहे हमारे नए वीडियो के अपडेट्स जो की आपकी मदद कर सकते हैं अलग-अलग तरह के chapter सीखने में तो ये थी हमारे आज किलाज, जल्दी नए chapter है मिलता हूँ, जब तक के लिए बाई बाई